जय बागेश्वर धाम सरकार नमः। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Balaji astrology में। तो कन्या राशि वालों भलाई करने का नतीजा देख लो, ये सच्चाई आपके होश उड़ा देगी, क्योंकि अगले 48 घंटे में धोखेबाज लोगों से आपका सामना होगा। आज हम आपको बचाने आ गए हैं। इस वीडियो को देख लीजिए। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में जय मेहंदीपुर बालाजी अवश्य लिख दीजिएगा। दोस्तों, आने वाले अगले तीन दिनों में आपके जीवन में तीन ऐसी भयानक घटना होने वाली है जिसकी कल्पना आपने कभी सपने में भी नहीं की होगी। जी हां दोस्तों, एक बुरी आत्मा आपके घर में भटक रही है और यह आपके सभी कामों को बार बार बिगाड़ रही है। दोस्तों, आखिर यह बुरी शक्ति आपसे क्या चाहती है और क्यों आपको बार बार परेशान कर रही है? आखिर आप इस बुरी शक्ति से कैसे बच सकते हैं? आपको कौन सा उपाय करना होगा? यह सारी की सारी जानकारी आज मैं आपको बताने वाला हूं। दोस्तों, बहुत ही खुशकिस्मत होगा वह व्यक्ति जो आज हमारी बातों को पूरा सुनेगा, क्योंकि दोस्तों आप जानते हैं कि हम जो भी बात करते हैं वह आपके ग्रह गोचर पर आधारित होती है। दोस्तों, आने वाला समय आप सभी जातकों के जीवन में तीन बड़ी दर्दनाक घटनाएं लेकर आ रहा है। साथ ही साथ दोस्तों, आपके दुश्मन भी अब आपको बर्बाद करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। तो आज दोस्तों, मैं आपको जो जो बात बताने वाला हूं उसे आप बिल्कुल ध्यान से कान लगाकर अकेले में सुनना, क्योंकि दोस्तों यदि गलती से भी आपके दुश्मनों तक यह बात पहुंच गई तो फिर वह आपको कहीं का नहीं छोड़ेंगे। इसीलिए अगल बगल में कोई ना हो तभी इस वीडियो को देखना। आई दोस्तों, बिना देर किए आज की इस महत्वपूर्ण ज्योतिषी कार्यक्रम की शुरुआत कर लेते हैं। लेकिन दोस्तों, उससे पहले यदि आप भी खाटू वाले बाबा श्याम के सच्चे भक्त हैं और अपनी अर्जी बाबा के चरणों में लगाना चाहते हैं तो दोस्तों आप सभी से अनुरोध करूंगा कि आज की इस वीडियो को अंत तक देखना, बाबा श्याम तक आपकी अर्जी पहुंच जाएगी। उसी के साथ दोस्तों, इस वीडियो को लाइक कर कर कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से हारे के सहारे की जय जरूर लिख दे। जी हां दोस्तों, जिस व्यक्ति का कोई नहीं होता उसके बाबा श्याम जरूर होते हैं। यदि आप भी अपने जीवन में बहुत ज्यादा दुखों से परेशान हैं तो एक बार इस वीडियो को पूरा देख लेना और लाइक कर कर जय हो बाबा श्याम की जरूर लिख देना। दोस्तों, मैं आपको गारंटी देता हूं, आने वाले अगले 24 घंटे में ही आपकी सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। दोस्तों, आपको बता दें, अगले 24 घंटे में एक बुरी शक्ति के कारण आपके जीवन में बहुत ज्यादा उथल-पुथल मचाने वाली है। जी हां दोस्तों, आप कुछ अच्छा करने जाएंगे तो हो सकता है कि अच्छा होने के बजाय आपके काम बुरे हो जाएं, आपको फायदा होने की बजाय नुकसान हो सकता है। उसी के साथ दोस्तों, अगले इन 24 घंटे में जो आपकी दुश्मन है वह आपके ऊपर बहुत बड़ा प्रहार करने वाली है।
जी हां दोस्तों, आपके दुश्मनों से आपकी खुशियां, आपकी तरक्की बिल्कुल भी अच्छी नहीं जाती और वह आपको बदनाम करने के लिए किसी भी हद तक जा सकती है। तो आपको इस समय अपने दुश्मनों से सावधान रहने की बहुत ज्यादा आवश्यकता है। इसीलिए दोस्तों, जो उपाय मैं आज आपको बताने वाला हूं, यदि आप में से किसी भी व्यक्ति ने उसे उपाय को एक बार कर लिया तो मैं आपको लिख करके देता हूं, आपके दुश्मनों का सर्वनाश हो जाएगा और आपका जीवन खुशियों से भर जाएगा। बस आप उसे उपाय को सुन जरूर लेना, क्योंकि बहुत से लोग बात पूरी नहीं सुनते हैं और फिर बाद में रहते हैं, गुरुजी हमारे साथ ऐसा नहीं हुआ, ऐसा नहीं हुआ। इसलिए पूरा देखना, अंत तक सुना तो सब कुछ समझ आएगा। चलिए बिना देर किए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। दोस्तों, जो आने वाला समय है वह आपके जीवन में तरक्की के कई सारे रास्ते खोलेगा। लेकिन दोस्तों, कुछ लोग आपके जीवन में ऐसे हैं जो आपसे बहुत ज्यादा जलते हैं, जिन्हें आपकी खुशियां बिल्कुल भी रास नहीं आती, और जो लोग कैसे ना कैसे कुछ भी कर कर केवल और केवल आपको बर्बाद करना चाहते हैं। आपकी राशि में ऐसे कई सारे दुश्मन छुपे हुए हैं जो आपकी खुशियों से बहुत ज्यादा जलते हैं। ऐसे हम दोस्तों, ये जो आने वाला समय है ये आपको एक बहुत बड़ा मौका देगा आगे बढ़ने का। लेकिन दोस्तों, आप देखेंगे कि जो आपके अपने लोग हैं, जिन पर आप आंख बंद कर कर बहुत ज्यादा विश्वास करते हैं, जिन लोगों पर आप बहुत ज्यादा भरोसा करते हैं, वही लोग आपको रोकने के लिए अपना पूरा जोर भी लगा देंगे। तो आपको यह देखकर भी काफी निराशा होगी कि जिन लोगों को आप अपना मानते हैं, जिन लोगों को आप अपना समझते हैं, जिन लोगों के लिए आप अपनी जान लुटाते हैं, वही लोग आपकी खुशियों से जलते हैं। तो दोस्तों, एक बात आप समझ जाइए कि जिंदगी का नियम यही है, कोई भी किसी को अपने से ज्यादा आगे निकलता देखा कभी खुश नहीं होता, और आपके दुश्मन भी जब आप आगे निकलोगे तो आपसे बहुत ज्यादा जलते लगेंगे और आपके कामों को बिगाड़ने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। ऐसे में दोस्तों, तीन बड़ी महत्वपूर्ण सावधानी का आपको ध्यान रखना होगा। पहले सावधानी ध्यान से सुनिएगा। दोस्तों, आप अपनी जो योजनाएं हैं उन्हें गुप्त रखने का प्रयास करें। आपकी राशि की जो जातक होते हैं वह स्वभाव से बहुत सीधे, बहुत सरल होते हैं। वह लोग कभी भी कुछ बात छुपाते नहीं हैं, खासकर अपने रिश्तेदारों से और अपने करीब के लोगों से। वह अपने जीवन के सारे महत्वपूर्ण राज, अपनी जिंदगी की सारी महत्वपूर्ण बातें उन्हें बता देते हैं। ये सोचकर बताते हैं कि यह तो मेरा भाई है, यह मेरा अच्छा दोस्त है, ये मेरा अच्छा रिश्तेदार है। सारी की सारी बातें उन्हें बता देते हैं और फिर जब सच्चाई आपके सामने आती है तो आप फिर रोने लग जाते हो कि मेरे अपने नहीं, मुझे धोखा दे दिया। तो पहले से ही सतर्क हो जाइए। अपनी योजनाओं को आप जितना गुप्त रखेंगे, आप जीवन में उतनी ही ज्यादा तरक्की करेंगे। उसी के साथ साथ दोस्तों, पैसों से जुड़े निर्णय आपको अपने दम पर खुद की सहमति से लेने होंगे।
देखिए, हम कई बार कुछ निर्णय लेने में परेशान होते हैं तो हम किसी और से पूछ लेते हैं। जैसे कोई हमारे साथ पढ़ने वाला है, कोई हमारे साथ कार्य करने वाला है, तो हम उनसे पूछ लेते हैं कि मुझे यह परेशानी आ रही है, अब मैं क्या करूं। देख, सामने वाला व्यक्ति कभी भी आपको सही रास्ता नहीं दिखाएगा। यदि वह आपका कोई बहुत ही करीब ही शुभचिंतक हो तो बात अलग है, वरना दोस्तों लोग हमेशा आपको गलत ही रास्ता दिखाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि वह बिल्कुल भी नहीं चाहते कि आप उनसे बिल्कुल भी आगे निकले। इसीलिए आपको यह बात समझनी होगी कि आपकी जिंदगी का फैसला आपको खुद लेना होगा। यदि आप अपने निर्णय के लिए दूसरों पर निर्भर हो जाओगे दोस्तों, तो लोग हमेशा आपको नीचे गिरने रहेंगे, कभी भी लोग आपको तरक्की की राह पर आगे नहीं बढ़ने देंगे। साथ ही दोस्तों, आपको बता दें, आने वाले समय में आपका भाग्य आपका बहुत अच्छा साथ देने वाला है। जी हां दोस्तों, पूरे 50 सालों के बाद आपकी कुंडली में बहुत बड़ा राजयोग बन रहा है। अब आप भी कहोगे कि वह परमात्मा, आपने तो हमारा भाग्य बदल दिया। जी हां दोस्तों, किस्मत अब आपका बहुत अच्छा साथ देने वाली है। ऐसे में दोस्तों, भूल कर भी आपको अब देरी नहीं करना है। आपके अंदर आपकी राशि वाले जातकों की एक बहुत बड़ी कमी यही है कि आप लोग विचार करने में समय बहुत ज्यादा बर्बाद कर देती हो। आप सोचते हो कि मैं ऐसा करूंगा, मैं वैसा करूंगा, समय आने पर मैं यह कर लूंगा, वह कर लूंगा। आप ये जो समय बर्बाद कर रहे हो, ये आपके जीवन की सबसे बड़ी गलती हो सकती है। आप इस बात का दोस्तों विशेष रूप से ध्यान रखें कि आपको अपनी जिंदगी में यदि आगे बढ़ाना है तो समय का पालन सही से करना होगा। आप अपने दिन का एक सही से शेड्यूल बनाकर अपने कामों को करने का प्रयास करोगे तो आपके काम बहुत अच्छे से समय समय पर पूर्ण भी होने लगे। लेकिन जैसा कि हमने आपको बताया कि आपका जो दुश्मन है वह कहीं और नहीं बल्कि आपके आसपास ही है। ऐसे में दोस्तों, आपको अपने चारों ओर इस बात का ध्यान रखना होगा। यदि कोई व्यक्ति बहुत ज्यादा आपके कामों में दखलंदाजी कर रहा है, कोई व्यक्ति बहुत ज्यादा आपकी नीचे जिंदगी में दखल दे रहा है, आपके हां में हां मिल रहा है, यदि आप कुछ गलत करने जा रहे हो तब भी आपको नहीं रोक रहा, तो समझ जाना कि वह व्यक्ति आपका सबसे बड़ा दुश्मन है और वह व्यक्ति आपको कभी भी जीवन में कामयाब नहीं होने देगा। आज नहीं तो कल वह आपको बहुत बड़ा धोखा ही देगा। तो बहुत ज्यादा आवश्यक है दोस्तों कि आप समय रहते ऐसे लोगों से दूरियां बना लें, क्योंकि यह लोग दोस्तों खुद तो एक न एक दिन फंसेंगे ही फंसेंगे, लेकिन आपको भी बहुत बुरा फंसा देंगे, जिससे कि आपका आने वाला समय, आपका आने वाला भविष्य दोनों ही बर्बाद हो सकते हैं। तो आपको ऐसे लोगों से दूरियां बनाकर चलना जीवन में बहुत ज्यादा जरूरी है। वही दोस्तों, आपको बता दें, कुछ लोग आपको गलत सलाह देने की कोशिश करेंगे, आपसे कहेंगे, अरे तू यहां निवेश कर दे, यहां से बहुत बड़ा लाभ मिलेगा, अरे तू ये कर, ये बहुत अच्छा है। लेकिन आपको किसी की भी बातों में आसानी से नहीं आना है। लोग केवल और केवल आपको भटकने का प्रयास कर रहे हैं। इसीलिए आने वाले समय में आपको जितना हो सके अध्यात्म की ओर आगे बढ़ाना है, ताकि आपका मन ताकतवर हो सके और आप अपने दिमाग से अच्छे अच्छे महत्वपूर्ण बड़े से बड़े निर्णय भी ले सके। क्योंकि दोस्तों, खराब मन से जब भी आप कोई फैसला लेने जाओगे तो आप अक्सर नुकसान ही सहना करोगी। इसीलिए आपका मन प्रसन्न होना और आपका दिमाग तेज होना बहुत ज्यादा जरूरी है, जो केवल अध्यात्म से ही आपको प्राप्त हो सकता है। तो थोड़ा समय आपको खुद के लिए निकालना सीखना होगा। आने वाले अगले छह दिनों में लोगों का साथ मिले या ना मिले, आपको अपनी मेहनत पर भरोसा रखना है, क्योंकि भीड़ का हिस्सा हम कभी नहीं बनना चाहते। अगर हम भीड़ से हटकर चलेंगे तभी हमारा नाम बनेगा, तभी लोग जानेंगे कि इस व्यक्ति ने कुछ ऐसा किया था जो बाकी सब ने नहीं किया। लेकिन जब हम अलग कुछ करते हैं तो लोगों का सपोर्ट हमें नहीं मिलता है। लोगों को ऐसा लगता है कि यह गुड्डू बेगा और मुझे भी डूबा देगा लोगों को। तो बस भीड़ चाल पर चलना पसंद है, क्योंकि वह संतुष्टि भरा जीवन जीना चाहते हैं, वह एक सीमित आय वाला जीवन जीना चाहते हैं। लेकिन आपके सपने बड़े हैं। अपने बचपन से ही कुछ बड़ा करने का थाना बता रही है उसे रास्ते से, तो आप वहां तक नहीं पहुंच सकते। आपको खुद का रास्ता बनाना होगा और यह खुद का रास्ता कठिन होने वाला है। यह खुद का रास्ता इतना आसान नहीं होने वाला है। अब इस पर चल रहे हैं तो सारी रिस्क भी आपकी है, सारा जोखिम भी आपका है। लेकिन अगर आपको भरोसा है भगवान पर, अगर आपको भरोसा है अपने काबिलियत पर, तो इस रास्ते से जब आप सफलता की ओर निकलेंगे तो वह भेद चाल से कई गुना बड़ी होगी, कई गुना ज्यादा होगी। और अक्सर महान लोगों की यही खासियत रही है। आप इतिहास उठाकर देख सकते हैं कि वह कभी भीड़ का हिस्सा नहीं बने और उन्हें अपना एम्पायर खुद अलग ही खड़ा किया है। इन छह दिनों में किस समस्या का समाधान आपको मिल जाएगा, राहत अब महसूस करेंगे। देखिए, मिथुन तुला राशि वालों की आदत होती है कि बौखला जाते हैं। अगर उनके जीवन में कोई समस्या ए जाती है और उन्हें जब तक कि निवारण नहीं मिलता वह चैन के साथ नहीं लेते। तो अब यह आपके लिए बहुत बढ़िया शुरुआत है कि आप चैन के सांस लेने वाले हैं। नौकरी पेश और लाभ लेकर यह समय ए रहा है जो लोग अपने कैरियर कारोबार को सेट करना चाहते प्रयासरत द उनकी मनोकामना पूर्ण होने वाली व्यक्ति की मदद से किसी लाभ की योजना से जुड़ने का अवसर आपको प्राप्त होगा। तो बढ़िया बात है, घमंड नहीं दिखाना है। कई बार हम बोलते हैं कि तू कौन होता है मुझे सलाह देने वाला, या फिर तू कौन होता है मुझे सीखने वाला। ऐसे लोग बोल देते हैं जाने अनजाने में, लेकिन यह गलत होता है दोस्तों। अगर हमें सलाह कोई दे रहा है तो हमें वह सलाह चुपचाप ले लेनी चाहिए, क्योंकि उसके कोई पैसे नहीं लग रहा है। जिंदगी के किसी भी मोड़ पर वह सलाह कब हमारे कम आ जाए, इस बात की कोई गारंटी है क्या? इसलिए इस बात में थोड़ा समझिए है और कोई सलाह दे रहा है, चाहे वो आपसे छोटा हो, दो मिनट उसके बाद ध्यान से सुनिए। हो सकता है वह कोई ऐसी कम के बाद बोल दे कि वह आपकी जिंदगी बदल कर रख दे। खट्टी मीठी तकरार के साथ में वैवाहिक जीवन चलता रहेगा। मस्त मौला आप भी जीवन जिएंगे, आपका जीवन साथी भी आपसे अपेक्षाएं रखिएगा। समय की और समय आपने दिया तो फिर तो मस्त प्रेम का समावेश आपके रिश्तों में होने वाला है, लेकिन समय का भाव रहा तो धीरे धीरे हताश भी बढ़ सकती है। अब काफी समय से अगर रोजी रोजगार के लिए आप भटक रहे द देखा गया है कि कई समय से व्यवसाय में भी मंदिर चली रही है और नौकरी में भी तरक्की नहीं होकर रही। कारण क्या है? कारण है ग्रहों का उल्टा चलना और विपरीत प्रभाव। लेकिन अब अगले छह दिनों में संभावना निर्मित हो रही है, क्योंकि केतु तुला राशि में पहुंच चुके हैं। साथ ही साथ जो बुध है उनका भी राशि परिवर्तन हुआ है और जल्द ही सूर्य भी करने वाले हैं, तो मौका तो बनेगा। जिन लोगों का बाजार में धन फंसा हुआ था वह धन भी अब निकलेगा। यह बहुत बढ़िया बात है। परीक्षा की तैयारी में छोटे छात्रों को बड़ी सफलता हाथ लग सकती है। मौसमी या फिर कैसे पुरानी बीमारी के उभरने से शारीरिक कष्ट मिल सकता है। देखिए, अक्सर ऐसा हो जाता है, हम किसी बीमारी पर निजात पाते हैं, लेकिन कुछ कर्म की वजह से, जैसे वो हमारा गलत खान पान हो गया या फिर गलत मौसम हो गया, तो वो चीज पुनः उभर जाती है और यहां हमें फिर से उदासी छा जाती है, हमें फिर दिक्कत ए जाती है। तो थोड़ा सा भगवान पर भरोसा रखिए। रोजाना एक लोटा जल्दी जल्दी जाकर शिवलिंग पर अवश्य चढ़ी और जो जलधारी से पानी बाहर जा रहा है उसे ग्रहण करना शुरू करिए। तीन महीने के अंदर आपकी वह समस्या जरूर दूर होगी। आपकी जो खास मित्र है, जिन्हें आप अपना जिगरी मानते हैं, जिन्हें आप अपना परम मित्र मानते हैं, उनसे कभी नाराज मत होना। अगर उनसे गलती भी हो जाती है तो उन्हें माफ कर दीजिएगा, क्योंकि मोती अगर कचरे में भी गिर जाए तो भी वो मोती ही रहता है। एक गलती तो भगवान भी माफ कर देते हैं। हो सकता है आप इतना बात का पतंग बना ले कि आपकी बरसों के दोस्ती टूट जाए, इसलिए मौका हमने दीजिएगा। यही हमारी आपको खास सलाह है। अगर आपकी कोई महिला मित्र है जहां पर आप कम करते हैं तो लाभ से जुड़े कई शानदार मौके उनकी मदद से आपको मिलेंगे। यह भी बहुत अच्छी बात है। साथ ही साथ कारोबार विस्तार की योजना अवसर प्राप्त होने वाला है। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ाने वाला है और लोग आपके द्वारा किए गए कार्यों की जबरदस्त प्रशंसा करने वाले हैं, क्योंकि देखा गया है, जब भी आपको एक कम करते हैं तो सच्चे मैन से दिल लगाकर करते हैं। आप यूं नहीं सोचते कि मुझे इतना पैसा मिल रहा है, उतना पैसा मिल रहा है। आपका बस इतना रहता है कि मुझे इस कम को इतना शानदार करना है कि लोग भी कहे कि वह यह किसकी मेहनत है, और यही एक सफलता का सूत्र है और यही बड़े लोगों की पहचान है कि वह सौ रुपए का काम को भी हजार रुपए का करके देते हैं, ताकि लोग उनके प्रशंसा करते हैं, लोग उनके साथ जुड़ना चाहते हैं और आगे भी कम उन्हें को देते हैं। यह समय शानदार है और ऐसी ऐसी घटनाएं इस दौरान हो रही हैं। इस्तेमाल करके अपने नुकसान के भरपाई करने में आप कामयाब रहेंगे। आपके सेहत और संबंध दोनों में बेहतरीन परिणाम नजर आएंगे। लेकिन दोस्तों, जैसा कि हमने आप सभी को बताया कि आपको अनजान लोगों से बहुत ज्यादा सावधान रहने की आवश्यकता ही, तो इस बात का आप ध्यान रखना। दोस्तों, बधाई हो, आपकी जिंदगी बदलने वाली है। पूरे 25 करोड़ की लॉटरी आपकी लगने वाली है। अपनी आंखों पर आप लोगों को यकीन नहीं होगा, क्योंकि दोस्तों यह जो समय है, कलयुग में पहली बार ऐसा महासंयोग बना है जिसके चलते महाधन लक्ष्मी योग बन रहा है। उसके साथ दोस्तों सर्वार्थ सिद्धि योग भी बन रहा है और माता लक्ष्मी की कृपा भी आपको मिल रही है। दोस्तों, ऐसे में आपका एक एक काम बनने वाला है। आप बैठे बैठे मालामाल बनने वाले हो। अचानक से कहीं से दोस्तों करोड़ों की संपत्ति आपके हाथ लगने वाली है। लेकिन दोस्तों हो जाइए सावधान, राहु के साथ साथ बुध आपके लिए बड़ी परेशानियां खड्डी कर रहा है। दोस्तों, आने वाले इन 24 घंटों में आपको अपना घर बार तक छोड़ देना पड़ सकता है। आपकी एक छोटी सी गलती से आपके घर और परिवार में बढ़ा भूकंप आ जाएगा। दोस्तों, इसलिए कलेजे में अगर हिम्मत हो तब भी दोस्तों कुछ गलती करने की सोचना, वरना आज के इस वीडियो को देखो और अपनी जिंदगी को सुरक्षित बना लो और दोस्तों माला माल हो जाओ, क्योंकि संयोग बहुत ही शानदार बना है। ऐसा समय बार बार नहीं आता है। आपकी जिंदगी दोस्तों बहुत ही शानदार होती हुई दिखाई दे रही है, लेकिन आपकी छोटी सी गलती से आपकी जिंदगी समाप्त भी हो सकती है। इसलिए सारे काम छोड़ डशकर सबसे पहले आज के इस वीडियो को पूरा का पूरा देखिएगा। मात्र यह 15 से 18 मिनट के वीडियो आपके लिए दोस्तों संजीवनी बूटी के समान होगी, जो दोस्तों आपका भाग्य चमका देगी, आपकी फूटी किस्मत को संवार देगी। मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आप लोगों के आगे हाथ जोड़कर विनती करता हूं कि केवल एक व्यक्ति से अभी के अभी रिश्ता जोड़ लीजिए, और वह व्यक्ति से जब आप रिश्ता जोड़ो होगे तो दोस्तों आपका नसीब खुद ब खुद चमक उठेगा। आपकी किस्मत सो नहीं बल्कि हजार टका दोस्तों सवर जाएगी, क्योंकि इस व्यक्ति से जैसे ही आपका रिश्ता जुड़ेगा दोस्तों माता लक्ष्मी आपके घर दौड़ी चली आएगी। आखिर कौन है वह व्यक्ति, सारी जानकारी मैं इसे वीडियो में बताऊंगा।
लेकिन दोस्तों, आपसे मैं हाथ जोड़कर विनती करता हूं कि वीडियो को लाइक जरूर करें। दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोग वीडियो को लाइक नहीं करते हैं, मुझे बहुत दुख पहुंचता है। दोस्तों, मैं रोजाना आपके लिए इतनी मेहनत करता हूं, फिर भी आप मेरी मेहनत के लिए वीडियो को लाइक नहीं करते हैं। मैं आप लोगों के लिए रोजाना बिना पैसा लिए इतने महत्वपूर्ण वीडियो लाता हूं। तो दोस्तों, कम से कम आज आप इस वीडियो को लाइक जरूर करें और नीचे कमेंट बॉक्स में सच्चे मन सच्ची श्रद्धा से अवश्य रूप से लिख दीजिएगा। दोस्तों, जय बजरंगबली। दोस्तों, पवन पुत्र हनुमान जी अगले 24 घंटों में आपको एक बड़ी खुशखबरी देंगे, तो अभी के अभी जाइए और लिख दीजिए जय बजरंगबली। मेरे प्यारे दोस्तों, चिंता किस बात की? दोस्तों, चिंता किस बात की? जब बीता हुआ कल आपके दिमाग में है और आने वाला कल आपके हाथ में है, तो चिंता न करो जो बीत चुका है। दोस्तों, वह तो बैठ चुका है और जो आने वाला कल है वह तो आपके हाथ में है। तो इस कल को दोस्तों उज्जवल बना लो, सब कुछ सही होगा। दोस्तों, एक बात का हमेशा ध्यान रखना कि हर बड़ी कामयाबी समय मांगती है, इसीलिए धैर्य का साथ कभी न छोड़े। आज की युवा पीढ़ी बहुत जल्दी में है, बहुत जल्दी उनको पैसा कमाना है, बहुत जल्दी बड़ा आदमी बन है, लेकिन जो जितनी तेजी से ऊपर उड़ता है वह उतनी ही तेजी से नीचे भी गिरता है। इसलिए धीरे चढ़ो सीढ़ियां, लेकिन ऐसी चढ़ो कि कभी भी नीचे ना आना पड़े। मेरी बात समझ आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना। दोस्तों, ये जान लीजिए कि संगत का असर आएगा ही आएगा, इसलिए जो माहौल में आप रह रहे हैं, जो आपके दोस्त है, सोच समझकर चुनो। जो रिश्तेदार है उनसे रिश्ता सोच समझकर निभाओ। दोस्तों, संगत का असर तो होना ही होना है। मूर्ख के साथ रहोगे तो आप भी मूर्ख बनोगे, कामयाब व्यक्ति के साथ रहोगे तो एक दिन आप भी कामयाब बन ही जाओगे। दोस्तों, जो कुंडे में रहता है वह धीरे धीरे खुद भी बांचने लग जाता है, और जो फूलों में रहता है वह धीरे धीरे खुद भी फूलों के जैसे महकने लगता है। इसलिए बात साफ है कि जिसके साथ रहोगे, जैसी संगत में रहोगे, वैसा असर आप पर भी आएगा ही आएगा। तो सोच समझकर अपना आसपास का स्थान चुने, अपनी संगत चुने। आशा है सब कुछ समझ आ गया होगा। अब राशिफल बता देता हूं, ध्यान से सुनिएगा। दोस्तों, कुछ देर अपनी मां के पास बैठो, कुछ देर अपनी मां के पास बैठो। सच्चे और झूठे प्यार का अंतर समझ आ जाएगा आपको। कभी प्यार में अंतर अगर पता करना हो तो थोड़ी सी देर अपनी मां के पास बैठ जाना, समझ जाओगे। साथ ही कुछ देर अपने पिता के पास बैठ जाओ, अपने बाप के पास बैठ जाओ। पैसा कैसे जुटाते हैं आपको पता लग जाएगा, पैसे की वैल्यू पता लग जाएगी। कुछ देर किसी मजदूर के पास बैठो, पैसों की इज्जत करना सीख जाओगे। थोड़ी सी देर एक मजदूर के पास बैठकर देखना दोस्तों, पता लग जाएगा कि पैसा आखिर क्या है।
साथ ही कुछ देर किसी सच्चे प्रेमी के पास बैठना जो किसी से बहुत सच्चा प्यार करता हो, तो दोस्तों उसके पास बैठकर देखो, आपको प्यार और हवस में अंतर समझ आ जाएगा। साथ ही कुछ देर कसाई के साथ बैठो, जिंदगी और मौत का अंतर समझ आ जाएगा। आपको कुछ देर अपने पांच इंद्रियों को एक साथ जागरूक करके देखो, खुद की शक्ति पहचान जाओगे। और कुछ देर अकेले बैठो, खुद के साथ बहुत कुछ समझ जाओगे। कुछ देर एक बार खुद के साथ भी बैठो, अकेले कहीं एकांत में आपको पता लग जाएगा कि आप क्या हो क्या नहीं हो, आपके जीवन में क्या चल रहा। एक बार खुद के साथ भी बैठकर देखो, इस भीड़ से अलग हो जाओ, एकांत में बैठो, सब कुछ समझ आ जाएगा। दोस्तों, अगले दस दिन आपको कई तरह के रंग अपने जीवन में देखने को मिलेंगे। हालांकि दोस्तों, आपको अपने काम पर पूरा फोकस रखने की सलाह दी जाती है, तभी आपको सफलता मिलेगी। इन दिनों दोस्तों, आपको सबसे ज्यादा यही ध्यान रखना है कि आप कोई गलत काम न करें, क्योंकि शनिदेव आपके ऊपर अपनी पूरी निगाहें बिछाए बैठे हैं। ऐसे में आपसे कोई भी गलत काम नहीं होना है, ना ही अपने मन में किसी के प्रति पाप रखना है। अगर यह चीजें हुई तो समझ जाइए लेने के देने पड्डे हैं। बड्ढी बड्ढी दर्दनाक घटनाएं आपके जीवन में निश्चित रूप से होने वाली है। इसलिए शनिदेव न्याय प्रिय देवता होते हैं, कर्मों के फलदाता होते हैं। शनिदेव उसका भला करते हैं जो सबका भला करता है, इसलिए आपको भी सबका भला करना है। किसी के लिए भी दोस्तों कुछ गलत नहीं करना है। अगर आपसे किसी का भला नहीं हो रहा है तो आपको किसी का बुरा भी नहीं करना है, अन्यथा समझ जाएगा कि शनिदेव क्या है क्या नहीं। वही इसी के साथ जानते हैं कि आपके लिए दिन कैसा रहेगा। सितारों की चाल बता रही है कि यह जो दस दिन है सफलता दिलाने में बहुत मददगार रहेंगे। आपको व्यावसायिक मामलों में किसी पर भी भरोसा ना करें। दोस्तों, व्यावसायिक मामलों में किसी पर भरोसा नहीं करना है। एक भी रुपया का व्यवहार करो तो दोस्तों ध्यान से करो, लिखा पढ़त करके करो। अपने काम खुद से करने की आदत डालो, किसी के भरोसे मत रहना, वरना रोज तो आपके काम भी नहीं होंगे और बड़ा धोखा आपको मिलेगा। यदि आप किसी के भरोसे रहेंगे तो आपको व्यापारी कार्यों में बड़ा नुकसान हो सकता है। नौकरी वाले लोग ध्यान से सुनिए, कर्मचारी किसी ऑफिस के काम से यात्रा करते देखे जाएंगे। जो कर्मचारी नौकरी वाले कहीं यात्रा आपको करनी पड़ सकती है इन दस दिनों में। दोस्तों, अगली बात है, दिन दस दिनों में आपको किसी पर भी भरोसा नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। अगर किसी पर भरोसा किया, किसी के ऊपर उम्मीद लगाए, तो दोस्तों आपको रोना ही पड़ेगा, इस बात का ध्यान रखना।
वही ध्यान से सुने कि घर परिवार में कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय ले रहे हो तो पति पत्नी एक दूसरे से पहले सलाह मशविरा जरूर कर लें। परिवार के किसी भी सदस्य से कोई वादा ना करें, कोई विवाद ना करें। आप अच्छा करने की सोच रहे हैं और उनका इरादा आपसे कुछ गहरा लाभ उठाने का हो सकता है। इन दस दिनों में से जो अंत के तीन तीन होंगे दोस्तों, यानी कि सात, आठ, नौ, दस, दोस्तों ये तीन चार दिन है आपके लिए काफी अच्छे रहेंगे, खुशियों भरे हुए रहने वाले हैं। दोस्तों नवीन अवसरों की प्राप्ति हो सकती है। वहीं अगर आप जहां काम करते हैं वहां पर कुछ नए नए मित्र भी आपके बन सकते हैं और यह नई मित्रता दोस्तों काफी अच्छी रहने वाली है। आपको कोई साथी मिल जाएगा इन मित्रों के अंदर ही। साथ ही आर्थिक सुख में वृद्धि हो रही है। इस समय आपके पैसे कौड़ी में भी दोस्तों इजाफा होने वाला है। किसी अज्ञात भय से आप थोड़े से परेशान हो सकते हैं, यानी कि मन में कोई एक डर आपको सता सकता है। एक ऐसा डर आपको सताएगा जिसका कोई वजूद भी नहीं होगा। मन में कुछ थोड़ा सा डर जैसा माहौल आपके रहने वाला है, आपको थोड़ा सा रुककर सभी चीजों को सही होने देने की। दोस्तों इस भावना को आप प्रतीक्षा करनी चाहिए, तभी सही रहेगा, क्योंकि जब कोई दुख आता है, जब कोई तकलीफ आता है तो इंसान विचलित हो जाता है। जब कोई परेशानी आती है तो उस परेशानी को देखकर इंसान क्या होता है, घबरा जाता है और दोस्तों वहीं पर सब चीजें बिगड़ जाती हैं। इसलिए आपको घबराना नहीं है। घबरा गए तो सभी चीजें गलत हो जाएंगी, इसलिए घबराएं नहीं। थोड़ा सा रुके, थोड़ा सा चीजों को समझे कि क्या सही है क्या गलत। उसके बाद तो दोस्तों आपको आगे बढ़ने की हम सलाह देंगे। आप लोगों को अगले दस दिनों में बस केवल एक मूल मंत्र का ध्यान रखना है कि अगर समस्या आती है तो समस्याओं से आपको घबराना नहीं है, उनका डटकर सामना करना है। आप अपनी कार्य कुशलता के दम पर कोई बेहतरीन काम को पूरा कर लेंगे। दोस्तों कुछ समय अपने रुचिपूर्ण कार्यों में भी अवश्य व्यतीत करें, यानी कि जो काम आपको पसंद है उस काम को कर दो। इन दस दिनों में इससे आपको खुशियां मिलेगी, प्रफुल्लता भी अवश्य मिलेगी। दोस्तों थोड़ा सा प्रैक्टिकल बन जाओ। प्रैक्टिकल बनकर काम करना आपका भावना प्रधान होने से कुछ लोग आपका नाजायज फायदा भी उठा सकते हैं, इसीलिए भावना आपके अंदर बहुत है। भावुक बहुत जल्दी हो जाते हैं, लोगों को बहुत दया करते हैं आप, इसीलिए भगवान बने आपसे प्रसन्न रहते हैं, शनिदेव आपसे प्रसन्न रहेंगे। अगर आपके मन में दया है, परंतु दया उतनी ही करें, इतनी आपके लिए अच्छी है, अगर ज्यादा दया करना भी दोस्तों इस कलयुग में सही नहीं है। लोग फायदा उठा लेते हैं, थोड़े से भोलेपन का भी नजर हटती है और दुर्घटना घट जाती है। इसलिए ज्यादा भावुक भी ना बने, थोड़ा सा चतुर चालाक अवश्य बने। चतुर चालाक बनेंगे तो आपको अच्छा रहेगा। दोस्तों चतुर चालाक से याद आया कि कुछ चतुराई मंत्र है जो हम आपको दे देंगे।
सबसे बड़ा चतुराई का मंत्र क्या है कि अपने राज किसी को मत बताओ। अपने राज अगर आपने किसी को बता दिया, मान लीजिए किसी अपने को बता दिए, तो समझ जाइएगा कब क्या हो जाए, कुछ कह नहीं सकता। आपने अपनी कमजोरी किसी को बता दी, यूं समझ जाइए। अगली चीज है, जरूरत से ज्यादा समय और इज्जत देने से लोग आपको गिरा हुआ समझेंगे, इसलिए ज्यादा समय किसी को मत दे, ज्यादा इज्जत भी किसी को मत है। अन्न और जल से बढ़कर कोई दान नहीं होता है और माता पिता से बढ़कर कोई देवता नहीं होते हैं। बस ये दो चीज है नस्लों, अन्न और जल। इन दोनों से बढ़कर कोई दान नहीं और माता और पिता, इन दोनों से बढ़कर कोई देवता नहीं। इस समय बड़ा नुकसान आपको हो सकता है। आपकी मेहनत की कमाई दोस्तों व्यर्थ जा सकती है। लोगों के साथ बातचीत करो तो दोस्तों इन तीन दिनों में बहुत सावधान रहकर करो, क्योंकि गलत फहमियों की वजह से संबंधों में खटास आ सकती है। बच्चों की समस्याओं को समाधान हेतु आपका सहयोग बहुत जरूरी है। अगर आपके बच्चों की कोई समस्या है तो उसके समाधान में आपकी भूमिका बहुत जरूरी है। इन तीन दिनों में दोस्तों परिस्थितियां बदलेगी और आपके हक में परिस्थिति आएगी। ऐसे में नई उम्मीदें आप दोस्तों लगा सकते हैं। कुछ लोग जो आपके खिलाफ थे, आज आपकी बेगुनाही उनके सामने साबित होगी। जो लोग आपके खिलाफ थे, अब वह भी आपके पक्ष में आने वाले हैं। दोस्तों संबंध पुनः मधुर हो जाएंगे। साथ ही किसी मनोरंजक स्थल पर जाने का प्रोग्राम भी बन सकता है। मन में आपके कई सारे सवाल चल रहे होंगे जिनका जवाब खुद को ही तलाशना होगा। दिखावे के चक्कर में ना आए, खुद को ज्यादा खर्चा नहीं करना है। दोस्तों ज्यादा खर्चा करोगे या कर्जा लोगे तो दोस्तों बहुत दिक्कतें आ सकती है निकट समय में, इसीलिए कर्जा लेने से बचिए। कोई रुका हुआ कार्य इस समय संपन्न हो सकता है और व्यापार और नौकरी की बात करें तो अचानक ही कोई बड़ा ऑर्डर आपको मिल सकता है। अचानक ही आपकी तरक्की के योग्य बन रहे हैं। दोस्तों नौकरी वालों के लिए भी समय बहुत अच्छा है। आपकी पदोन्नति के रास्ते इस समय खुल सकते हैं। मेहनत और लगन का इस्तेमाल करें, आलस्य को त्याग दें। साथ ही दोस्तों प्रॉपर्टी की खरीदी बिक्री में नुकसान होने की भी आशंका दिखाई दे रही है। साथ ही आपको ध्यान इस समय रखना है कि आपके जितने भी दोस्त हैं, सगे संबंधी हैं, उनके साथ मेल मुलाकात करें तो थोड़ी सी सावधानी रखें। इस समय आपकी बोली की वजह से, इस समय आपके कुछ शब्दों की वजह से आपके जो संबंध है थोड़े से गड़बड़ हो सकते हैं। प्रेम संबंधों में एक दूसरे की भावनाओं का सम्मान करना बहुत जरूरी है। आपके घर में दोस्त सुखद माहौल रहेगा और अनुशासन से भरा हुआ माहौल रहेगा। काफी समय बाद दोस्तों आपकी लोगों से मुलाकात होगी, रिश्तेदारों से और दोस्ती यारी में भी मुलाकात होने वाली है। आज का दिन दोस्तों, यह जो तीन दिन है आपके लिए थोड़े से यादगार रहने वाले हैं। कुछ नए दोस्त भी आपके इस समय बन सकते हैं जिन पर आपको भरोसा कतई नहीं करना है। इस बात का ध्यान रखिए।
नए नए लोगों से मुलाकात हो रही है, परंतु भरोसा किसी पर भी ना करें, इस बात का ध्यान रखिएगा। कुछ लोग आपका दिल जीतने की कोशिश जरूर करेंगे। कुछ लोगों से मिलकर आपको लगेगा कि यह तो मेरा असली शुभचिंतक है या फिर यही मेरा असली साथी बनेगा, परंतु भरोसा नहीं करना है, क्योंकि भरोसे वाले कब आपको धोखा दे जाए कह नहीं सकते। और आपकी ग्रहों में भी दोस्तों यही दिखाई दे रहा है। जो चंद्रमा और सूर्य इस समय जो चाल बदल रहे हैं, इसके चलते आपको धोखा जरूर मिलेगा। इसलिए पहले से ही तैयार रहेंगे तो अच्छा रहेगा। धोखा छोटा भी हो सकता है, बड़ा भी हो सकता है। साथ ही प्रेम संबंधों में भी ध्यान रखिएगा। आंख बंद करके किसी पर भी भरोसा ना करें, चाहे कोई कितना भी अपना हो, भरोसा नहीं करना है। साथ ही दोस्तों ध्यान रखिए कि किसी इंसान पर अगर आप भरोसा करके कुछ भी चीज ले रहे हो, खरीद रहे हो या किसी को पैसा दे रहे हो, तो आपकी यह बहुत बड़ी भूल है। इन चीजों को आपको नहीं करना है, खुद से ही करें। जो भी करें, किसी पर भरोसा करके कुछ भी ना करें, इस बात का ध्यान रखिएगा। अब बात अगर आप लोगों के दोस्तों उपाय की और अचूक उपाय के साथ साथ दोस्तों अनमोल विचार की करें तो बिल्कुल ध्यान से सुनिए कि यह जो तीन दिनों में आपको एक उपाय करना है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार धन संबंधी समस्याओं को दूर करने के लिए प्रतिदिन ब्रह्म मुहूर्त में स्नान करने के बाद सूर्योदय के समय 11 बार लक्ष्मी सूक्त और श्री सूक्त का पाठ करना चाहिए। कहा जाता है कि ऐसा लगातार 108 दिनों तक करने से धन संबंधी सभी परेशानियां दूर हो जाती हैं। और दोस्तों, धर्म ग्रंथों के अनुसार धन संबंधी समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए शुक्रवार के दिन मां लक्ष्मी की पूजा करें। पूजा के बाद 11 हल्दी की गांठें लें और उन्हें लाल कपड़े में बांधकर तिजोरी में रख दें। कहा जाता है कि इससे तिजोरी कभी खाली नहीं रहती। शास्त्रों के अनुसार श्री यंत्र को मंदिर में या घर के ईशान कोण में रखना चाहिए और रोजाना इसकी पूजा करनी चाहिए। कहा जाता है कि इससे घर में मां लक्ष्मी का स्थायी वास होता है।